बॉल की जो गोल्ड मेडलिस्ट टीम है उसमें रूपा रानी भी शामिल है, वो भी Jharkhand से है, Ranchi से है। फिलहाल रामगढ़ के जिला खेल पदाधिकारी हैं वो। हालांकि सरायकेला खरसावां से ट्रांसफर किए जाने के बाद अब तक औपचारिक तौर पर योगदान रामगढ़ में नहीं दे पाई हैं वो। उनके घर राजधानी Ranchi के सुजाता चौक के पास से पहले रूपा सरकारी स्कूल की शिक्षिका भी रह चुकी है। इससे पहले वो 2004 से डे बोर्डिंग में रहकर कबड्डी खेलती थी। 2007 से लॉन बॉल खेलना शुरू किया। रूपा के पिता ने बावजूद इसके सफर रुका नहीं। मां अनिता तिर्की ने हर कदम पर उन्हें सपोर्ट किया। इस वजह से वो आज एक नई मुकाम हासिल कर पाई हैं। रूपा के पति सरायकेला के पीडब्ल्यूडी विभाग में असिस्टेंट इंजीनियर के पद पर कार्यरत हैं। पिछले कॉमनवेल्थ गेम्स में लॉन बॉल की टीम एक अंक की वजह से क्वार्टर फाइनल में हार गई थी और वो पदक से चूक गई थी। इस बार टीम ने अपना दमदार प्रदर्शन जारी रखते हुए दक्षिण अफ्रीका को परास्त कर पदक पक्का किया है।
में और विशेषकर राजधानी Ranchi में तमाम लोग बेहद खुश हैं क्योंकि कॉमनवेल्थ गेम में भारत को गोल्ड मेडल मिला है और इस गोल्ड मेडल की जो टीम है उसमें rupa rani tirky है, Ranchi की लवली चौबे है। तो हम इस वक्त rupa rani tirky के घर पे हैं और ये पूरा जो परिवार है, हम कह सकते हैं कि परिवार का हर सदस्य जो है अलग-अलग खेल से जुड़ा रहा है और आज rupa rani tirky जो है लॉन बॉल में अपनी एक अलग पहचान बनाई है और भारत को गोल्ड मेडल उन्होंने दिलाया है। और अलग से ये हम कह सकते हैं कि ऐसे समय में तमाम लोग ये जानना चाहते हैं कि rupa rani tirky कैसे आगे बढ़ी और परिवार का क्या सहयोग रहा। ये बताइए, ये रूपा रानी मतलब खेल में कैसे आगे बढ़ी?
अ, बचपन से ही उसे खेल की बहुत रुचि थी और स्कूल में भी बहुत सपोर्ट मिला। स्कूल में वो कबड्डी में थी, प्लस वो शॉट पुट भी फेंकती थी, उसमें भी उसे मेडल है। और फिर उसके बाद जब लॉन बॉल आया तो फिर उसे पता चला कि लॉन बॉल का ट्रायल चल रहा है, न्यू गेम आया है इंडिया में, तो फिर उसने ट्रायल दिया और फिर अ, उसका सिलेक्शन हुआ।
से पूछेंगे कि आ, ये बताइए कि आ, क्या पूरे परिवार के जो सदस्य हैं सभी अलग-अलग खेल में से जुड़े रहे हैं?
हाँ।
ये इनके रूपा के पिताजी का नाम बताइए और वो कि, कौन सा गेम खेलते थे वो?
उनका नाम उज्जवल तिर्की था और वे फुटबॉल खेलते थे, गोलकीपर थे, ब्लू टीम में पार्टिसिपेट करते थे।
ये बताइए कि आप भी कोई गेम खेलती हैं?
हाँ, मैं बास्केटबॉल खेलती थी। हाँ, तो मैंने बास्केटबॉल में अपने स्टेट को रिप्रेजेंट किया है। ऐसे Ranchi से खेलती थी और छोटा नागपुर टीम से, और फिर जाते थे तो या तो रनर या विनर होते थी हमारी टीम। उसके बाद फिर सिलेक्शन होता था नेशनल के लिए और फिर हम, मैंने सब जूनियर, जूनियर, यूथ, सीनियर और महिला सारे में पार्टिसिपेट किया है।
और ये बड़ी बहन भी खेलती थी कोई?
हाँ, ब-, बड़ी बहन क्रिकेट खेलती है तो स्टार्ट हो गई है, क्योंकि गोल्ड मेडल सिर्फ हमारा नहीं, Ranchi का नहीं, स्टेट का नहीं, पूरे भारत का है। और, अ, बधाइयाँ पूरे सारे तरफ से आ रही है, अभी तक आ रही है। और दिन भर फोन बजता ही रहता है कि क्योंकि उनसे बात नहीं हो पा रही, उनका इवेंट चल रहा है, तो सारे लोग हमें कॉल करके बधाई कर रहे हैं।
और जब वापस लौटेंगी तो क्या आप लोगों के तरफ से क्या विशेष तैयारी होगी?
तैयारियां तो होगी और ये तो मुझे लगता है सरप्राइज रहना चाहिए कि क्या तैयारियां होंगी, ताकि हमारा मतलब कुछ हमारे तरफ से कुछ नया हो।
चुका है और अब उनके स्वागत की तैयारी जो है घर के लोग करने के लिए पूरी तरह से तैयार है। News11 Bharat के लिए कैमरामैन अरविंद के साथ अंजनी कुमार, भारत।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें bell icon. News11 Bharat, सच है तो दिखेगा।